हेलो स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करेंगे इलेवेंथ क्लास की एक पोम जिसका नाम है laburnum top और इसको लिखा है Ted Hughes ने। Ted Hughes इनके राइटर हैं। इस पोएम के अंतर्गत Ted Hughes जो है एक ऐसे बर्ड के बारे में बताते हैं जिसका नेस्ट जो है laburnum नाम, नाम के एक पेड़ के, छोटा सा पेड़ है, छोटी साइज का पेड़ होता है, उस पेड़ के अंदर कहीं है। ठीक है, तो वो हमको उसके थ्रू दिखाना चाहते हैं कि एक बर्ड जो है जब अपने बच्चों के लिए दाना लेके आती है तो वो कितने ज़्यादा एक्साइटेड हो जाते हैं। यानी एक नेचर का डिस्क्रिप्शन वो यहाँ पर कर रहे हैं, एक प्रकृति का वर्णन यहाँ पर कर रहे हैं। तो लाइन बाय लाइन आओ हम इस चैप्टर, इस पोएम को डिटेल में पढ़ते हैं। The laburnum top is silent, quite still. उस पेड़ का नाम है laburnum, इसको अमलतास कहते हैं हिंदी में। ये एक छोटा सा पेड़ होता है, छोटी यानी बौने साइज का पेड़ होता है। येलो कलर की इसकी लीव्स होती हैं और बहुत हरा यानी घना होता है, थिक जिसको कह सकते हैं हम। तो उस पेड़ के टॉप में, that laburnum top is silent. Top का मतलब वो पेड़ जहाँ पर बहुत ज़्यादा उसमें पत्तियाँ हैं वो बिल्कुल साइलेंट है, शांत है, क्वाइट स्टिल। दो बार एक ही चीज़ को रिपीट कर रहा है राइटर, यानी बहुत ज़्यादा शांति है, साइलेंट भी है, क्वाइट स्टिल भी है, पूरी तरीके से चुपचाप है। इन द आफ्टरनून, और दोपहर का समय, येलो सितंबर सनलाइट। अब देखो हमको वो सीजन का भी इंडिकेशन दे रहा है राइटर कि कौन सा सीजन चल रहा है। इन द आफ्टरनून, दोपहर का समय है, येलो सितंबर, येलो का मतलब उसके जो लीव्स हैं वो येलो पड़ चुके हैं और सितंबर का जो महीना होता है आप अंदाज़ा लगा सकते हैं उस समय विंटर सीजन स्टार्ट हो जाता है। और विंटर सीजन में मैक्सिमम जो हमारे प्लांट्स होते हैं या ट्रीज़ होते हैं वो अपनी लीव्स को गिरा देते हैं। तो in the afternoon, afternoon yellow September sunlight, yellow September की सनलाइट है, बहुत धीमी धीमी सी, पतझड़ का समय है यानी ऑटमन सीजन है। अ फ्यू लीव्स येलोविंग, कुछ लीव्स उसकी पत्ती जो है येलो येलो कलर की हो चुकी हैं। ऑल इट्स सीड्स फॉलन, उसके सारे बीज जो है वो गिर चुके हैं। अभी यहाँ तक केवल उस पेड़ का डिस्क्रिप्शन हो रहा है, यानी उस पेड़ का वर्णन किया जा रहा है। टिल द goldfinch कम्स, और ये जो क्वाइट स्टिलनेस थी ये कब तक थी? तब तक द goldfinch कम्स, जब तक कि एक गोल्ड फिंच नाम की छोटी सी चिड़िया आ नहीं जाती, जब तक वो नहीं आती तब तक ये क्वाइटनेस जो है उस पेड़ पे छाई रहती है। With the twitching chirrup, suddenness. फिर उसके बाद क्या होता है, जैसे ही वो गोल्ड फिंच आती है, ट्विचिंग चिरप, यानी वो ट्विचिंग की आवाज़ कर रही है, चिरप चिरप यानी चहचहाने की वो आवाज़ कर रही है। ये बर्ड के चहचहाने के साउंड को शो कर रहा है। इसको हम पोइटिकल लैंग्वेज में ओनो, ओनोमोटोपोइया ये एक फिगर ऑफ स्पीच है, उसका यूज करता है राइटर यहाँ पर, यानी उसके चहचहाने की आवाज़ आ रही है। Suddenness and a startlement, suddenness means यानी एक अचानक होने वाली चीज़, स्ट्रेंजनेस, स्टार्टलमेंट यानी चौंका देने वाली चीज़। एट ए ब्रांच एंड, किसी एक टहनी के अंत पर चहचहाने की आवाज़ करते हुए एक गोल्ड फिंच जो है आ जाती है और वो शांति खत्म हो जाती है, ऐसा राइटर कहना चाहता है। Then the sleek as a lizard, sleek होता है बच्चों स्मूथ, बहुत ज़्यादा स्मूथ, चिकनाई जिसको कह सकते हैं, जैसे स्नेक आपने देखा होता है होगा कभी, तो स्नेक या जो भी रेप्टाइल्स होते हैं वो बड़े कोई बहुत चिकने से होते हैं, जैसे पाइथन होगा, उसका वीडियो वगैरह देखना, काफ़ी स्मूथ होता है। Then sleek as a lizard, और यहाँ पर वो लिजर्ड को कह रहा है, यानी छिपकली को, छिपकली से उसकी कंपेयर कर रहा है एज का वर्ड यूज़ करके, यानी सिमली, सिमली यहाँ पर हमारा फिगर ऑफ स्पीच यूज किया गया है। स्मूथ है, जैसे इस तरीके की उसकी चिकनाई है जैसे लिजर्ड यानी छिपकली की। एंड अलर्ट, छिपकली काफ़ी अलर्ट होती है। और एब्रप्ट, एब्रप्ट मीन्स अचानक से होने वाले किसी भी इंसिडेंट के प्रति पूरी तरीके से चौकन्नी रहती है। She enters the thickness, she यहाँ पर किसके लिए यूज किया गया है? इस गोल्ड फिंच के लिए, इस चिड़िया के लिए। तो वो जो गोल्ड फिंच है वो एंटर करती है, पहले एक कहाँ पर आ रही है वो, एक पेड़ के एक टहनी पर आ रही है, उसके बाद वो एंटर कर देती है द थिकनेस. थिकनेस मीन्स जहाँ पर सबसे घना पार्ट है उस पेड़ का, उस laburnum का सबसे ज़्यादा थिकनेस जहाँ पर है, जबकि जब सबसे ज़्यादा घना जहाँ पर है। एंड ए मशीन स्टार्टअप, और जैसे ही वो वहाँ पर एंटर करती है एक मशीन जो है स्टार्ट, यानी ए मशीन स्टार्टअप, एक मशीन शुरू हो जाती है। अब देखो बच्चों, यहाँ पर जो मशीन कहा गया है ना, वो उस पेड़ को कहा गया है, ठीक है। और जिस तरीके से एक मशीन के अंतर अंदर जो भी पावर होती है उसको ऑन करते ही वो आवाज़ करने लगती है, वो शुरू हो जाती है, वो काम करना शुरू कर देती है, आवाज़ करना शुरू कर देती है। उसी तरीके से ये जो पेड़ रूपी मशीन है, इस मशीन में जैसे ही वो चिड़िया एंटर करती है, उसके एंटर करते ही ये मशीन, ये पेड़ रूपी मशीन जो है शुरू हो जाती है, यानी आवाज़ करना शुरू कर देती है। अब देखो यहाँ पर जो मशीन कहा है किसको, उस पेड़ को, यहाँ पर भी एक फिगर ऑफ स्पीच है। यहाँ पर एज लाइक का यूज़ ना करके डायरेक्ट यानी सीधा उसको मान लिया गया है कि वो मशीन है, तो इसको हम फिगर ऑफ स्पीच मेटाफर कहते हैं, मेटाफर यानी रूपक अलंकार। ठीक, आगे बढ़ते हैं। Of chitterings and a Tremor of wings and trillings. यहाँ पर जो मशीन शुरू हुई है, यानी मशीन की जो आवाज़ है वो क्या क्या है, एक तो चीटरिंग यानी उनकी चहचहाने की आवाज़, एक टेमोर, टेमोर मीन्स फड़फड़ाने की आवाज़, ऑफ विंग्स यानी विंग्स के फड़फड़ाने की आवाज़, एंड थ्रिलिंग्स और उनका बहुत ज़्यादा वहाँ पर आवाज़ करना किसी भी तरीके का। The whole tree trembles and thrills, पूरा का पूरा जो पेड़ है वो ट्रेम्बल मीन्स कांप रहा है, यानी उसमें बहुत ज़्यादा कंपन हो रही है। थ्रिल्स यानी हिल डुल रहा है, यही थ्रिल्स हो रही है उसमें। It is the engine of her family. It यानी ये यहाँ पर उस Goldfinch को कहा गया है कि वह जो है अपने फैमिली के लिए एक इंजन है। Is the engine of her family, अपने फैमिली का इंजन है। जिस तरीके से एक एक मशीन के लिए उसका इंजन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, उस इंजन के बिना वो मशीन काम नहीं कर सकती, ठीक उसी तरीके से उस फैमिली को फीड करने के लिए, खाना खिलाने के लिए, अपने बच्चों को खाना खाना खिलाने के लिए वो एक इंजन की तरह है, यानी मेन पार्ट जिसको कह सकते हैं हम। She stokes it full, stoke means खिलाना उसको, यानी सेटिस्फाई होकर खिलाना। सी स्टोक्स इट फुल यानी वो खाना खिलाती है, उनका पेट भरती है। Then floods out, उसके बाद उड़ जाती है यानी बाहर निकल जाती है। टू अ ब्रांच एंड, दोबारा से वो क्या हो रही है, पहले एक बार एंटर की थी, अब जो है दोबारा से ब्रांच उसी टहनी पर वो वापस आ जाती है, यानी वहाँ से बाहर निकल जाती है। Stoke it full then flits out to a branch end showing her barred face identity mask. देखो बच्चों, यहाँ पर कवि बहुत गहरी बात कह रहा है। गहरी का मतलब थोड़ा घुमा के एक बात को समझाना चाह रहा है, ठीक है, तो थोड़ा समझने की कोशिश करना। शोइंग हर, शो कर रही है, वो दिखा रही है, हर मीन्स अपना। बैरेट फेस, बैरेट फेस का मतलब हुआ जैसे जो पेड़ है वो येलो कलर का है, क्योंकि सितंबर का महीने है, सारे पत्ते उसके ग्री, ग्रीन से येलो हो चुके हैं। और वो खुद भी, वो जो चिड़िया होती है Goldfinch, वो भी जैसे आपने गोल्ड देखा हुआ है येलो कलर का ही होता है, उसी के बेस पर इसका नाम भी Goldfinch रखा गया है। तो वो भी खुद येलो कलर की है, दोनों ही येलो हो गए। अब येलो पेड़ में येलो कलर की चिड़िया को देख पाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, तो उसमें लेकिन उस बर्ड में एक या दो ब्लैक कलर की उसके हेड के पास लाइन बनी हुई है, है ना। तो ये थोड़ा डिस्क्रिप्शन आपको समझना पड़ेगा। तो जो जो ब्लैक कलर की जो लाइन बनी हुई है वो उसके आइडेंटिटी मास्क है, यानी उसकी आइडेंटिटी है, उसकी पहचान है, क्योंकि नहीं तो येलो कलर के पेड़ में दिखाई नहीं देगी। तो उसका जो चेहरा है वो ढका हुआ है पूरा पत्तियों से, आप पहचान में नहीं आ रही वो चिड़िया कहाँ है। तो उसकी जो आइडेंटिटी है वो उसके वो दो यानी वो काली धारियाँ हैं। बैरेट फेस, उसका जो ढका हुआ चेहरा है, आइडेंटिटी मास्क, और उसकी आइडेंटिटी, उसकी जो पहचान है उसके थ्रू दिखाई दे रहा है। Then with एरी डेलिकेट विसल, उसके बाद वो अपनी डेली के सॉफ्ट सी एक विसल, एक आवाज़ वो निकालती है, चिरप यानी चहचहाने की, विस्परिंग यानी फुसफुसाने की हल्की सी आवाज़ वो निकालती है। उसके साथ सी लॉन्च अवे, वो उड़ जाती है टुवर्ड्स द इनफाइनाइट यानी अनंत की तरफ वो चली जाती है। And the laburnum subsides to empty, और उसके बाद फिर से उस laburnum top को एम्प्टी, खाली छोड़ जाती है, क्योंकि अब जब वो चिड़िया उड़ चुकी है तो बच्चे पूरी तरीके से साइलेंट है, तो एज इट इज जैसा पहले था ये laburnum top वैसा ही हो चुका है। ठीक है, तो उम्मीद करती हूँ ये पोएम आपको अच्छे से समझ में आई होगी और इसी तरह वीडियोस को देखते रहें। मिलते हैं नए वीडियो के लिए के साथ।